जिस वक्त का पूरे देश को बेसबरी से इंतजार था आखिरकार आज वो दिन आही गया देश भर में कोरोना वैक्सिनेशन अभियान शनिवार से सुरू हो गया है इसी के साथ प्रदेश के मुख्यमंत्रियोगी आदितिनाथ ने कहा कि वे वैक्सिनेशन तब लगवाएंगे जब उनका नमबर आएगा उन्होंने कहा कि किसी को भी वैक्सिन जबजस्ती नहीं लगाए जाएगी वैक्सिनेशन में प्रोटोकॉल का विश्री इसधियान रखा जाएगा मुख्यमंत्रियोगी आदितिनाथ ने कहा कि जिस तरीके से सरकार ने प्रात्मिक्ता तैकी है उसी हिसाब से टीके लगाए जाएगे सबसे पहले हेल्थ वर्कर्स को टीका लगाए जाएगा चार लाख 31,241 सुरक्षा कर्मी एक करोन 3,666,219 सोसल वर्कर्स मीडिया वारूरल वारियर्स एक लाख 5,731 पोस्ट डिलेवरी वारियर्स सामिल है वैक्सिनेशन अभियान के लिए सभी राज्यों और केंदर शासित प्रदीसों में कुल 3,006 वैक्सिनेशन सेंटर बनाए गए है पहले दिन लगभग 3,000,000 हेल्थ वर्कर्स को वैक्सिन लगाई गई इस संबन में गुरेपुन न्यूस से बात करते हैं मुख्यमंटरी होगी आदितिनात ने कहा बित्रों आज का दिन पुरे देश वासियों के लिए एक ने उत्सावर उमंग का दिन है अभी कुछ दिर पहले आदिने प्रधान मंत्री जी का एक महत्वपुन संबोधन सुनने का उसर पुरे देश वासियों को प्राप्त हुआ है और खास तोर पर पुरी दुनिया पिछले दस महिनों से जिस बैस्विक महमारी से तरस्त थी भारत के अंदर करोना के खिलाब देश की इस लड़ाई को अंतिम प्रहार करने की देश से आज वैक्सिनेशन का कारिक्रम हो रहा है इससे पहले हम लोगों ने तीन चर्णों में प्रदेश के अंदर ड्राई रन के कारिक्रम सफलता पुर्वक संचालित किये मैं इन सभी चर्णों में अलग अस्थानों पर गया था आज ये लखनों का प्रतिश्टित बल्लामपूर हॉस्पिटल है इस हॉस्पिटल में कुल 102 हेल्थ वर्कर्स को वैक्सीन दिया जाना है और वैक्सीन के क्रम में अभी तक 15 लोगों ने वैक्सीन ले लिया है और उसमें वेव लोग भी हैं जिनें आदा घंटा से जिक हो चुका है और वो अई पूरी तरह कमफर्ट मैसूस कर रहे हैं कहीं कोई समस्या कोई भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं भारत पहला देश है जिसने दुनिया के अंदर एक साथ दो वैक्सीन लॉंच की है प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों मैं भारत की सुपलब्धी के लिए मैं प्रधान मंत्री जी का विनिंदन करता हूँ और देश के वैज्ञानिकों को बधाई भी देता हूँ लेकिन इसके साथ ही हमें इस बारे में भी देखना पड़ेगा कि जब देश करोना के खिलाब इस जंग को अंतिम विजय की ओर लेके जा रहा है कुछ निहत स्वार्थी तत्व जो अफ़वा भेलाने का कारे कर रहे हैं उन सबसे सतर्क महने क्या उसकता है और मैं खास तोर पर मीडिया से जड़े भे आप सभी मित्रों से इस बारे में अपील करूंगा कि यस पूरी मुहिम में आपने देखाओगा जो सकारात्मक भूमिका मीडिया की रही हमारे हल्थ वरकर्स की रही, करोना वारियर्स की रही और समाज के विविन स्वेम सेभी संगठनों, सामाचिक संगठनों ने जिस प्रकार की एक सकारात्मक भूमिका के साथ प्रदान मंत्री मोदी जी के निर्पृत्तों में इस लड़ाई को लड़ा था उसी सकारात्मक भूमिका के साथ वैक्सिनेशन के लिए भी भगदड या छीना जप्ती या किसी प्रकार की अफ़वा से बचे वेगर हमें वैक्सिनेशन के कारिक्रम में एक सकारात्मक भूमिका निभाने और साथ साथ अपनी बारी का अंतिजार भी करने की आउसिकता है मैं एक बार फिर से मैं यहाँ पे भी उन सभी हल्थ वर्कर्स को मिलके आया हूँ जिसमें हमारे डीजी हल्थ भी है और डीजी फेमली वैलफेर भी है उन्होंने भी लगाया है कई हमारे यहां के जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने लगाया है स्टाप नर्स हैं उन्होंने वैक्सीन अभी लेया है और आदा दे घंटे से बैट करके वे लोग इस चीश को देख रहे हैं और बहुत सफलतम वैक्सीन है सस्ती वैक्सीन है दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सीन लेकिन सबसे सफल वैक्सीन भारत बनाया है मेडिन इंडिया की इस रधानमंत्री मोदी जी के इस संकल्प को आगे बढ़ाने का भी एक बहुत महत्तुकून अभियान है और करोना के खलाब देश की लड़ाई को विज़ाई की और अग्रसर करने का भी एक महत्तुकून अभियान है मैं इस उसर पर उन सभी को जिनोंने करोना के खलाब देश की इस लड़ाई को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया है आज जब वैक्सिनेशन का एक कारिक्रम प्रारंबो हो रहा है प्रेदेश के अंदर एक साथ उत्तर प्रदेश के अंदर भी हम लोगों ने पूरी तैयारी की है और प्रथम चर्ण में हेल्थ वरकर्स को इसके साथ जोड़ा गया है यह ज़रूरी है कि वैक्सिन लगाने के बाद 28 दिन के बाद दूसरा डोज भी इसका लेना है इसके बाद कम से कम 12 से 15 दिन का इंतिजार करके क्योंकि इसको एक्टिवेट होने में 12 से 15 दिन का समय लगेगा साथानी तब भी बरतनी पड़ेगी दोगच की दूरी और मास्क जरूरी यह महत्पुन होगा और उसका पालन करते भी निश्चिति यह वैक्सिन करोना चेन के संक्रमन को तोड़ने में और करोना से देश की इस लड़ाई को विज़ाई के और अग्रसर करने में बहुत बड़ी भूमिका का निरुभान करेगा मैं अपने सभी हेल्थ वरकर्स को सेकिंड भेज में या वैक्सीन करोना वारियर्स को दिये जाएगी जिसमें सभी पुलिस कर्मी सुरक्सा के जड़े वे जवान राजसों से जड़े वे होम डिलिबरी डोरिस्टेप डिलिबरी से जड़े वे जितने भी हमारे लोग थे उन सभी को सफाई कर्मियों को इसके साथ जड़ा जाएगा और इसके बाद तीसरे चरण में पचास साल से उंपर के नागरिकों को और पचास साल से नीचे के उमर के उन लोगों को जो विभिन प्रकार की बिमारियों से पहले से ग्रसित हैं उन्हें इसके लिए लेने की प्रकरिया प्रारंब होई है मेरा विश्वास है कि हर व्यक्ति अपनी बारे का निचार करके दुनिया के सबसे बड़े टेका करण की अभियान के साथ एक सकारात्मक भूमिका के साथ जुड़ेगा टेका करण अभियान की पूरी सफलता के लिए जिस प्रकार की रणनीती अपनाई गई है अब उसमें कोई संदे नहीं होना चाहिए हर व्यक्ति की सकारात्मक भूमिका और प्रणान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में हम उस सकारात्मक के साथ आगे बढ़ेंगे जब बारी आएगी तभी हर व्यक्ति अपनी वैक्सीन के लिए जाएगा इससे पहले कोई भी अनावस्यक रूप से टीका करण का प्रियास नहीं करेगा जब जिसकी बारी आएगी उसके लिए करम तै कर दिया गया है और उसी करम से हर व्यक्ति अपना वैक्सीन लगाएगा सबसे बड़ी बात यह है कि करोना चेन के संक्रमन को रोकना है उसको तोड़ना है और इसके लिए आउस्यक है कि भारत सरकार ने एक उसके लिए गाइड लाइन तैकी है उस गाइड लाइन का पलन हरे एक पित्यू को करना होगा है बाद बाद धने बाजे